मुख्यमंत्री नीतीश कुमार लगातार अलग अलग विभागों का दौरा कर रहे हैं। शिक्षा विभाग में भी आज मुख्यमंत्री पहुंचे थे, हालांकि वहां शिक्षा मंत्री नहीं थे। तो क्या वजह है कि मुख्यमंत्री को अलग अलग विभागों का दौरा करना पड़ रहा है और औचक निरीक्षण करना पड़ रहा है?
देखिए, मुख्यमंत्री जी लगभग सत्रह अठारह साल से मुख्यमंत्री हैं और मुझे लगता है कि आज तक इनको इतनी फुर्सत नहीं मिली कि विभाग में जाके दौरा करें, विभाग को देखें या विभाग के अधिकारी मंत्री से अलग बैठ के बात करें कि विभाग में क्या चल रहा है। लेकिन अब इनको इतनी फुर्सत हो रही है कि विभाग को देख रहे हैं। अच्छी बात है विभाग को देखना। वैसे लेकिन गांव में कहावत है कि जब दीप बुझने वाला होता है तो उसका लौ बढ़ जाता है, पकपकाहट बढ़ जाता है। वही स्थिति नीतीश कुमार जी की है कि इनका अंतिम समय चल रहा है राजनीति में। अब राजनीति से पूरी तरह ये खत्म होने वाले हैं, इसलिए इस तरह का काम कर रहे हैं, अपना कहीं ना कहीं दर्ज करा रहे हैं कि हम ये भी करते थे। यही हाल नीतीश कुमार जी के, कहीं कोई काम नहीं करते, ये सिर्फ मेंशन करने में लगे हुए कि हमने ये काम किया।
दीनदयाल उपाध्याय जी के प्रतिमा पर माल्यार्पण किया, क्या भाजपा से नज़दीकियां बढ़ाने की दिशा में एक कदम है?
देखिए, भाजपा से नज़दीकियां का कोई सवाल ही नहीं पैदा होता है। नीतीश कुमार जी का जो काम का स्टाइल है वो नीतीश कुमार जी एक सड़े हुए आम की तरह है। अब वो आम सड़ चुका है, जिस टोकरी में जाएगा वो टोकरी भी सड़ जाएगा। इसलिए नज़दीकी का कोई सवाल नहीं है। प्रेशर पॉलिटिक्स खेलते हैं, ये RJD को अपने प्रेशर में रखना चाहते हैं कि हम कूद के उधर भी जा सकते हैं, इसलिए ये इस तरह के काम करते हैं। जहाँ तक भाजपा का सवाल है, आदरणीय नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री जी के काम के वजह से और कार्यकर्ताओं के दम पर भारतीय जनता पार्टी इतनी मजबूत हो चुकी है कि छोटे मोटे दल की कोई आवश्यकता नहीं है और खास करके जनता दल यूनाइटेड की कोई आवश्यकता BJP को नहीं है, BJP खुद मजबूत है।
Lalan Singh और अशोक चौधरी में कहा सुनी हुई, लगता है कि Lalan Singh अब लंबे समय तक पद पर रह पाएंगे?
देखिए, हम लोग पहले ही से कहते हैं कि जनता दल यूनाइटेड पूरी तरह टूट के कगार पर है और पूरी तरह टूट के बिखर जाएगी। और जहां तक Lalan Singh जी का सवाल है तो लोग सरेआम बोलते हैं कि Lalan Singh जी RJD में जाने वाले हैं, बाकी जो लोग लड़ते रहते हैं पार्टी टूटेगी, मैक्सिमम लोग भारतीय जनता पार्टी की तरफ भागेंगे। लोग बात भी करते रहते हैं कि हमको ले लीजिए तो हमको ले लीजिए, अब बचे खुचे RJD में जाएंगे, जेडीयू के पास कुछ नहीं बचेगा, जीरो।
कितने सांसद आप लोगों के टच में हैं?
मैक्सिमम सांसद भारतीय जनता पार्टी के टच में है, आप को नाम भी पता चल जाएगा, और बचे खुचे RJD की तरफ जाएंगे। जेडीयू से कोई नहीं लड़ना चाहते।
तो भविष्य क्या है नीतीश कुमार जी का और जेडीयू का?
नीतीश कुमार जी का भविष्य पूरी तरह अब खत्म हो चुका है। अब उनको संन्यास लेकर के राजगीर में कहीं मठ वठ बना के रहें, यही उनके लिए बेहतर रहेगा। राम नाम का सहारा लें, यही उनके लिए बेहतर रहेगा। जेडीयू तो पूरी तरह खत्म हो ही जाएगी।
ये थे पूर्व मंत्री और भाजपा नेता Neeraj Bablu, जिनका कहना है कि बिहार की सियासत में नीतीश कुमार अप्रासंगिक हो गए हैं और उनकी पार्टी का भी अस्तित्व जल्द ही खत्म होने वाला है। रंजीत, ईटीवी भारत, पटना।